हलो फ्रेंड्स वेलकम टो इवान्स वर्ड तो आज हम बिहारी अस्टैल में ड्रामस्टीक की सबजी बनाएंगे और इसे हम लोग बिहार में मुन्गा और सहजन के नाम से जानते हैं और बहुत ही स्वाधिस्ट और बहुत ही फाइदेमत सबजी होती है ये तो देख सकते हैं नई तो इसके छिलके अच्छे नहीं लगते हैं इसलिए हमने सारे ड्रामस्टीक के सायन के इस तरह से छिलके हटा दी है देख सकते हैं अब हम सबजी बनाने के लिए सायन हमारा बिलकुल रेडी है और इसे अवद हम एक बड़तन में डाल कर पानी से धूल लेंगे ठंडे इसके साथ हम आलू भी मिक्स करेंगे, सो सहजन हमारा इस तरह से आप पहले इसे कट करके छिले, धोले, और उसके साथ हम दो बड़े-बड़े आलू भी कट करेंगे, और एक प्याज दो हरी मिर्ची, सो सहजन के साथ आलू मिक्स करने से समची अच्छी बनते हैं, सो देख सक करके paste बना लेंगे तो लासून सरसो का paste हमारे रेडी है आप चलते हैं सबजी बना ले की ओर तो इंडक्शन पर हम पैन चड़ाएंगे आप चाहें तो गैस पर बीचड़ा सकते हैं तीन से चार चमच तेल दालेंगे और सरसो तेल में यह सबजी हम बनाएंगे तेल अच्छे दो मिनट भूनेंगे और उसके बाद हम आलू डालेंगे तो आलू डालने के बाद आलू को भी हाई फ्लेम पर ही बनाएंगे और उसके बाद हम साहजन भी डाल देंगे साहजन डालने के बाद इसे दो से चार मिनद तक हाई फ्लेम पर हम भूनेंगे और इसके बाद हम इस चावल के साथ खाए, रोटी के साथ खाए, बहुत स्वाधिस्ट लगते हैं, अब हमने जो पेस्ट बना के रखा था, लासून सर्सो का वो डालेंगे, मसाले, और इसमें लासून सर्सो का पेस्ट जरूर डालें, क्योंकि इसी से सबजी का टेस्ट बिल्कुल मचली के तक इस तरह से ढखकर भूनेंगे, बीच बीच में अब ढखका नटकर चलाते रहें, तब तक लासून सर्सो का कच्चापन न चला जाए, तो मसाले अच्छे से भूने रहेंगे, तो सबजी अच्छी बनेगी, तो इस तरह से हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे, थोड़े इन सब घर में इजली अब लेवल होते हैं, यही सब मसाले हम इन सबजीों में डालेंगे, साजन की सबजी में सो, और लासून सर्सो का पेट तो हमने डाल लिया था, उसी से इस करी की टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आती है, अब हम मसाले को भी अच्छे से भून लेंगे, देख सकते हैं, हाई फ्लेम पे हम इसे अच्छे से भूल लेंगे, कलर भी चेंज हो गया है, लासून सर्सो भी हमारा फ्राय हो चुका है, मसाले भी डालने के बाद, अब हम इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि इसे हम ग्रेवी वाली सबजी बनाएंगे, और इसकी ग्रेवी अच्छे से कुख हो जाए, और सहजन भी पक जाए, तो इस तरह से आलू और सहजन की अब इस सबजी को देख सकते हैं, अलू भी अच्छे से कुख हो गया है, और इस सबजी बिल्कुल रेडी है, अभी थोड़ी पतली ग्रेवी है, और इसे अगर हम छोड़ देंगे, तो इस स्टेज पे हम इंडक्शन करेंगे बाद उपर से थोड़ा सा धनिया पतला और डाल कर सबजी को करने देंगे रेष्ट, अब हम उसके बाद हमने चावल रेडी कर लिया था, इसे हमने लंच में बनाया था, इसे हम रोटी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत इस वाद इस तो देख सकता है, हमारी लंच थाली रेडी है, आलूप साजन की सबजी, चावल और सलाथ के साथ हमने इसे सरक किया था, कितनी यमी सी एमेजिंग समग समग